ये बात उद्धव जी ने पहले भी कहा है, ये पहली बार नहीं कहा है। BJP के साथ हमने 25 साल निकाले, BJP को जमीन से आसमान तक पहुंचाया हमने महाराष्ट्र में, सबको मालूम है। हमने गठबंधन का धर्म हमेशा निभाया, इतिहास गवाह है। लेकिन जो हुआ हुआ, लेकिन उद्धव साहब ने अपनी वेदना कल व्यक्त की है और ये सही है। ये सिर्फ शिवसेना की बात नहीं है, जो भी BJP के साथ चला गया था अच्छे मकसद से, वो सभी पार्टियों का या गठबंधन में जो उनके साथ है उनका यही हाल हुआ है। बाबरी के बाद अगर शिवसेना उत्तर हिंदुस्तान में एक लहर हमारी थी बाला साहब ठाकरे जी की, शिवसेना की, उस वक्त अगर हम उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा और पंजाब तक, कश्मीर, जम्मू तक अगर चुनाव लड़ते तो जैसे कल उद्धव जी ने कहा कि देश में हमारा प्रधानमंत्री होता, फिर हिंदू पाकिस्तान होता है, हिंदू मुसलमान होता है, सत्ता के लिए सब कुछ होता है। लेकिन जब काम हो जाता है तो उसको फेंक दिया जाता है। जब उनकी आवश्यकता खत्म हो जाती है राजनीति में तो उनको दूर किया जाता है। ये उनकी नीति है।
पूछना चाहता हूं कि 2010 तक इस अलायंस के नेता बाला साहब ठाकरे जी थे और बाला साहब ठाकरे जी ने इस अलायंस को कायम रखा, तो क्या बाला साहब ठाकरे जी के कारण शिवसेना सड़ी? इतना ही नहीं तो मैं उनको याद दिलाना चाहता हूं, क्योंकि सिलेक्टिव मेमोरी है। उनकी पार्टी का जब जन्म भी नहीं हुआ था उससे पहले मुंबई में BJP का कॉरपोरेटर था, BJP में विधायक चुनकर आए। और इतना ही नहीं तो 1984 में शिवसेना के सांसद के उम्मीदवार, लोकसभा के उम्मीदवार BJP के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़े। तो अब कौन किसकी गोद में बैठा ये उनको याद दिलाने की आवश्यकता है। और एक और चीज मैं याद दिलाना चाहता हूं जब तक हमारे साथ वो थे तब तक पहले नंबर के या दूसरे नंबर के पार्टी हुआ करते थे और हमारा साथ छोड़ने के बाद चौथे नंबर पर चले गए, तो कौन किसके साथ सड़ा ये उनको याद करना चाहिए।